साथियों जब हम स्वतंत्रता संग्राम की बात करते हैं तो हमारे मन में सीधे 19-20 सदी का विचार आता है लेकिन ये भी एक कथ्य है कि इन आंदलोनों की नीव बहुत पहले रखी गई थी भारत की आजहादी के आंदोलन को सदीयों पहले से चले आ रहे अनेक आंदोलनों से उर्जा मिली थी भारत की आध्यात्मिक और सांस्कूर्ति के एक्ता को भक्ती आंदोलन ने मजबूत करने का काम किया था भक्ती यूग में हिंदुस्तान के हर छेत्र हर इलाके पूर पस्ची मुत्तर दक्षिन हर दिशा में हमारे संतों ने महंतों ने आचारियों ने देश की चेत्रा को जागरू रखने का अभीरत अभीराम प्रयास किया अगर दक्षिन की बात करें तो मदवाचारिय निंबकाचारिय वलभाचारिय रामानुजाचारिय हुए अगर पस्ची मुत्र की तरब नजर करें तो मिरा भाई एकनात तुकाराम रामदास नर्शी महता अगर उत्तर की तरब नजर करें तो संतरामानन कभीरदास गो स्वामी तुलसी दास शुरदास गुरूनानक देव संत्र रहिदास अंगिनत महापुरुष पूर्वकी दरब देखें इतने सारे नाम है चैतन्य महाप्रभू और सिमत संकर देव जैसे संतों के विचारों से समाज को उर्जा मिलती रही बक्ती काल के इसी खंड में रस्खान, सुर्दास, मलिक महंबत जैसी, केशवदास, विद्यापती न जाने कितने महान वेक्तित्व हुए जिनोंने अपनी रचनाओं के और रचनाओं से समाज को सुधारने का भी, आगे बढ़ने का भी और प्रगति का मार्ग दिखाया भक्ती काल में इन पुन्य आत्माओं ने जन जन के भीतर एक्ता के साथ खड़े होने का जजबा पैदा किया इसके कारण ये आंदोलन हर ख्षेत्रिय सिमा से बहार निकल कर भारत के कौने कौने में पहुचा हर पंत, हर वर्ग, हर जाती के लोग बक्ती के अधिश्ठान पर स्वाभिमान और सांस्कृतिक दरोहर के लिए खड़े हो गए बक्ती आंदोलन का वो डोर और बक्ती आंदोलन वो डोर थी जिसने सदियों से संगर्शरत भारत को सामोहित चेतना और आत्म विश्वात से भर दिया साथियों भक्ती का ये विशाय तब तक आगे नहीं बढ़ सकता जब तक महान काली भक्त स्री रामकृष्ण परमहुश्जी की चर्चाना हो वो महान संत जिनके कारण भारत को स्वामी विवेकानन मिले स्वामी विवेकानन भक्ती ज्ञान और कर्म तीनों को अपने में समाये हुए थे उन्होंने भक्ती का दायरा बढ़ाते हुए हर व्यक्ती में दिवेता को देखना शुरू किया उन्होंने व्यक्ती और संस्थान के निर्मान पर बल देते हुए कर्म को भी अभियवक्ती दी प्रेर्णा दी साथियों भक्ती आंदोलन के सैंक्डो वर्सों के कालखंड के साथ साथ देश में कर्म आंदोलन भी चला सद्यों से भारत के लोग गुलामी और सामराज जवात से लड़ रहे थे चाहे वो चत्रपती सिवाजी महराज हो महरना प्रताब हो जासी की रानी लक्ष्मिबाय हो कित्तूर की रानी चिन्यमा हो या फिर भगवान विर्षा मुंडा का ससस्त संग्राम हो अन्याय और सोशन के विरुद सामान्य नागरिकों के तब त्याग और तरपन की कर्मकठोर साद्रा अपने चरम पर थी ये भविश्य में हमारे स्वतंत्रता संग्राम की बहुत बड़ी प्रेणा बनी साथियों जब भक्ति और कर्म की धाराएं पूर्बहार थी तो उसके साथ साथ ज्यान की सरीता का ये नूतन त्रिवेणी संगम आजादी के आंदोलन की चेतना बन गया था आजादी की ललक में भाव भक्ति की प्रेणा भरपूर थी समय की मांग थी कि ज्यान के अधिस्थान पर आजादी की जंग जितने के लिए बैचारिक आंदोलन भी खड़ा किया जा है और साथ ही उज्वल भावी भारत के निर्मान के लिए नई पीडी को तैयार भी किया जाए और हम में बहुत बड़ी और इसमें बहुत बड़ी भूमी का निभाई उस समय स्थापित हुई कई प्रतिस्थित शिक्षण समस्थानों ने प्रूमान गान्धि अका आपक्षी विश्व विद्यालई या विष्वभारती युणिवर्सिती हो मनारज हिंदू विश्व विश्वविद्यालई हो अलीगर्ड मिल içingtonkop यू नेशनल कॉलेज हो जो आजकल लहोर में है मैसूर उनिवर्सिटी हो तरीची नेशनल कॉलेज हो मातματα गांधी काशी विध्यापीट हो गुजराद विध्यापीट हो विलिंगदन कॉलेज हो जामिया मिलिया इसमालिया हो लखनो उनिवर्सिटी हो, पटना उनिवर्सिटी हो, दिल्ली विश्व विध्यालाय हो, आंधर उनिवर्सिटी हो, अन्ना मलाई उनिवर्सिटी हो, ऐसे अनय एक संस्तान उसी एक कालगंड में देश में स्तापिद हुए इन उनिवर्सिटीज में भारत की एक बिलकुल नई विद्वत्ता का विकास हुआ इन सिक्षन समस्तावने भारत की आजादी के लिए चल रहे वैचारीक आंदोलन को नई उर्जा दी, नई दिशा दी, नई उंचाई दी बक्ती आंदोलन से हम एक जुड हुए, ज्यान आंदोलन ने बहुदिक मजबूती दी और कर्मा आंदोलन ने हमें अपने हक के लिए लड़ाई का हौसला और साहस दिया सेंक्रों वर्षों के कालखन में चले ये आंदोलन, त्याग, तपस्या और तरपण की अनूठी मिसाल बन गए थे इन आंदोलनों से प्रभावित होकर हजारों लोग आजादी की लड़ाई के बलिदान देने के लिए उस आजादी में बलिदान देने के लिए एक के बाद एक आगे आते रहे साथियों ज्यान के इस आंदोलन को गुरुदेव द्वारा स्थापित विश्व भारती विश्व विद्याले ने नई उर्जा दी थी गुरुदेव ने जिस तरह भारत की संस्कृति से जोडते हुए अपनी परंपराओं से जोडते हुए विश्व भारती को जो स्वरूब दिया उसने राष्ट्रबात की एक मजबूत पहचान देश के सामने रखी साथ साथ उन्होंने विश्व बंदूत्व पर भी उतना ही जोड दिया